नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल Neetesh Pandey में। जैसा कि अभी तक गणित की दो क्लासेस हो चुकी हैं, आज आपके बीच तीसरी क्लास लाई जा रही है, जिसमें आपको घातांक और करणी से संबंधित प्रश्न ABHISHEKSIR के द्वारा करवाए जाएंगे। यदि आपको प्लेलिस्ट देखनी है तो ऊपर आई बटन में आप गणित की पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसमें DELED चतुर्थ सेमेस्टर की सारी क्लासेस प्रोवाइड करा दी गई हैं। यदि आप चैनल पर नए हों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यह वीडियो अपने कॉलेज, अपने फ्रेंड्स के साथ सभी ग्रुप्स में शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास हमारी वीडियो पहुंच सके और वो आने वाली आगामी परीक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा अंक हासिल कर सकें। तो अब आप ABHISHEKSIR के द्वारा पढ़िए।
नमस्कार साथियों, मैं अभिषेक आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Neetesh Pandey में। साथियों, कल के वीडियो में थोड़ा टेक्निकल इशू के कारण वो वीडियो चौदह मिनट के बाद नहीं चली, अतः आज की वीडियो में मैं पहले जो उसमें शेष रह गया था भाग उसको पहले कवर करवाऊंगा, उसके बाद आगे के क्वेश्चन करवाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो DELED में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है हर पेपर में, नोट में लिख लीजिए। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, जैसे करणी रूट तीन में घात बताइए। करणी रूट तीन में घात बताइए। ऐसे क्वेश्चन DELED में बहुत एक एक नंबर में आते हैं, तो इस अतः आप लोग ध्यान से देखिएगा। करणी रूट तीन, रूट तीन को हम, रूट तीन को हम जब यहाँ पे कुछ नहीं लिखा होता, इसका मतलब यहाँ पे दो लिखा होता है। तो इसको हम तीन की पावर, ये जो पावर होती है इसकी अपॉन में आ जाती है वन अपॉन टू। तो इसकी घात जो है, घात क्या हो जाएगी, घात इसकी दो हो जाएगी। जो यहाँ पे लिखी होती है वो घात होती है, जो यहाँ पे लिखी होती है वो घात होती है। ऐसे ही बताइए आप, ये चार रूट पाँच, चार इसके चतुर्थ मूल है पाँच का चार, इसका क्या होगा, पाँच की पावर एक बटा चार, इसमें इसकी घात हो जाएगी चार, ये यहाँ पे जो है वो घात हो जाएगी। ऐसे क्वेश्चन आप कर सकते हैं, बस कंसेप्ट सीखिए, कंसेप्ट अगर सीखेंगे तो आप क्वेश्चन अपने आप कर लेंगे। तो इस कड़ी में अगला, अगला टॉपिक, अगले टॉपिक पढ़ते हैं, घातांक का, घातांक के नियम। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर ये घातांक के नियम कर लेंगे तो इस पे, इन पे बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं वो भी आप कर लेंगे। तो पहले ये समझिए, पहला नियम है ए की पावर एम गुणे ए की power N is equal to A की पावर, गुणे में जो होती ना, गुणे में घातें आपस में जुड़ जाती हैं, तो ए की पावर एम प्लस एन हो जाएगा। जैसे ए की पावर एम है और ये ए की पावर एन है तो ए की पावर एम प्लस वन हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए आप, जैसे चार की पावर पाँच है गुणे चार की पावर चार है, तो ये हो जाएगा चार की पावर पाँच प्लस चार। ए कोई कांस्टेंट है जिसमें ए हमने कोई कांस्टेंट चार ले लिया, इसकी पावर चार की पावर पाँच हो गई गुणे चार की पावर चार, तो इन दोनों को जोड़, इन दोनों का, इन दोनों की घातें जुड़ जाएंगी तो हो जाएगा चार की पावर नौ। ऐसे ही दूसरा नियम देखते हैं। दूसरा नियम है ए की पावर एम भाग ए की पावर एन, तो ये हो जाएगा ए की पावर एम माइनस एन। भाग में जो है, गुणे में तो घातें जुड़ जाती हैं, भाग में घातें इनकी आपस में घट जाती हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे इसमें देखते हैं, जैसे जैसे नौ की पावर आठ भाग आठ नौ की पावर सात, तो इसमें भाग लिखा है तो इन दोनों का आपस में घातें जो हैं घट जाएंगी, आठ माइनस सात तो हो जाएगा नौ की पावर एक। ठीक है, अब अगला कला अगला नियम देखते हैं। जैसे अगला नियम है ए की पावर एम की पावर एन, जब पावर की पावर होती है तो पावर का आपस में गुणा हो जाती है, तो ये हो जाएगी ए की पावर एम एन। एग्जाम्पल के तौर पे देखें, जैसे एट की पावर सेवन की पावर नाइन, तो ये एट की पावर सेवन गुणे नाइन हो जाएगा, हो जाएगा एट की पावर सिक्सटी थ्री। ऐसे ही अगला अगला नियम देखते हैं। अगला नियम है ए बी की पावर एन। जब दो कांस्टेंट एक साथ हों तो ये जो पावर होती है दोनों में डिवाइड हो जाती है, तो हो जाएगा ए की पावर एन बी की पावर एन, गुणे बीच में होता है ए की पावर एन गुणे बी की पावर एन। पांचवा देखते हैं, तो पांचवा नियम देखते हैं। पांचवा नियम जो है ए अपॉन बी की पावर एन है, होल पावर एन है। तो ये ये जो होता है ना ए की पावर ए अपॉन बी की पावर एन, ये पावर है ना अंश और हर दोनों में डिवाइड हो जाती है, ए की पावर एन बी की पावर एन। जैसे कोई कांस्टेंट है नौ अपॉन आठ की पावर पाँच, तो ये हो जाएगा नौ की पावर पाँच अपॉन आठ की पावर पाँच, मतलब दोनों में डिवाइड हो जाता है। और छठा नियम जो है घातांक का लास्ट नियम, ए की power zero is equal to one. A कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे कांस्टेंट है, ए एक की पावर जीरो होता है तब भी वन होता है, दो की पावर ज़ीरो हो तब भी वन होता है, या एक हज़ार की पावर ज़ीरो है तब भी वन ही होगा, चाहे कुछ भी हो, कांस्टेंट है उसकी पावर ज़ीरो है तो वन होगा। इसी कड़ी में अगला हम देखते हैं करणी के नियम, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। करणी के नियम हम देखते हैं। करणी के नियम क्या होते हैं। पहला जो नियम है यह है रूट ए और इसकी पावर एन है कि होल पावर एन। ये क्या होता है, अब हमको पता है जो ब्रैकेट के अंदर ऐसे लिखा है तो इसकी पावर हम ए की पावर एक बट्टा एन लिख सकते हैं इसको, इस वाले को, इतने इतनी चीज़ को हम ए की पावर एक बट्टा एन लिख सकते हैं, ये हमको पता है। अब इसकी होल पावर क्या है, एन, तो ये एन से ये वाला एन कट जाएगा, बचेगा ए। तो एन रूट ए की पावर होल पावर एन क्या होगा, ए ही होगा। इस पे बेस्ड क्वेश्चन होंगे, वो आपको करना है, मैं बाद में करवाऊंगा उनको अगली वीडियो में। ये देखिए ए बी की पावर एन, तो ये जो है इसके अंदर अंडर रूट के अंदर ए बी है, तो इसकी जो पावर है ये दोनों में डिवाइड हो जाती है। इसको हम एन रूट ए गुणे एन रूट बी लिख सकते हैं। ऐसे ही इसी कड़ी में दूस-, तीसरा, तीसरा नियम देखते हैं, जैसे ए अपॉन बी, यहाँ पे एन पावर है इसकी, तो सेम है घातांक के नियम की तरह ये भी, ये भी आंसर हर दोनों में डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगी पावर, पावर इसकी N root A root B. इसी कड़ी में चौथा देखते हैं, चौथा नियम, चौथा नियम है रूट ए इसकी पावर एन होल पावर एम है। तो हमको पता है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं ए की पावर एक बटा एन। इस वाले को हमने क्या लिखा है, ए की पावर एक बटा एन। जो यहाँ पे पावर होती है वो अपॉन में आती है, ये हमको पता है। तो उसके बाद होल पावर इसकी एम है। अब हमने घातांक का नियम क्या पढ़ा था, घातांक का नियम में हमने देखो ये पावर की पावर जब होती है तो पावर की पावर का आपस में गुणा हो जाता है, तो इसमें भी पावर की पावर है तो इनका आपस में गुणा हो जाएगा, ए की पावर एम अपॉन एन, ये इसका हो जाएगा। हमारी करणी का ला हमारी करणी का लास्ट नियम जो नियम है एम एक एम अंडर रूट एन करणी ए, इसका निकालना है। तो हमको इतना पहले हम इसके अंदर वाली करणी को सॉल्व करेंगे। हमको पता है इसको क्या लिख सकते हैं, पहले तो हम ये वाली करणी लगा लेंगे, ये वाली एम एम लिख लेंगे इसको। इस वाले इस वाले को हम लिख सकते हैं ए की पावर एक बट्टा एन, ये तो हम लिख सकते हैं ना, हमने बताया था ये जो यहाँ पे लिखा है वो अपॉन में आ जाती है। अब देखिए, अब अब इस वाली करणी को क्या लिख सकते हैं, ए की पावर एक बट्टा एन तो है ही है। अब इसकी होल पावर करके ये है, ये यहाँ पे आ जाएगा अपॉन में, क्योंकि यहाँ जो यहाँ पे लिखा वो अपॉन में आता है, वन अपॉन एम हो गया। जैसे अब हमने घातांक के नियम में पढ़ा है कि पावर की पावर होती है तो वो आपस में उसकी गुणा हो जाती है। तो इसका क्या मतलब होगा, इसको हम गुणा कर लेंगे आपस में, इसकी घात पावर्स का एक बटा एन गुणे एक बटा एम, तो हो जाएगी ए की पावर एक बटा एम एन या one upon M N. M N M N आ गया यहाँ पे अपॉन में है, तो इसको हम इस तरह भी तो लिख सकते हैं, करणी के अंदर ए और यहाँ पे एम एन, ठीक है। इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे होंगे, जैसे कोई करणी क्वेश्चन, कोई करणी दी होगी, यहाँ पे चार लिखा होगा, यहाँ पे पाँच लिखा होगा और यहाँ पे कुछ नौ लिखा है जैसे मान लो, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं इस वाले सूत्र के, इस वाली करणी के नियम के द्वारा, चार गुणे पाँच और करणी के अंदर क्या होगा नौ, ट्वेंटी करणी नाइन। ऐसे क्वेश्चन होंगे जब हमको करणी के नियम के द्वारा हम सॉल्व कर सकते हैं। तो साथियों ये था उस वीडियो का शेष जो मैंने उस वीडियो में कराया था, वो टेक्निकल इशू के कारण नहीं चल पाई। अब आगे के वीडियो, आगे के क्वेश्चन करवाने वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बनवा बताऊंगा, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं। अब आगे के क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगा। धन्यवाद। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने अन्य साथियों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को Neetesh Pandey को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।